ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। क्या है आज की खबर? आप देखना शुरू कर चुके हैं news18 आपके पुनीत के साथ। खबर बताने से पहले आपको एक वाक्या बताते हैं। वैसे तो आप सभी जानते हैं, गांधी यानी महात्मा गांधी एक बार डरबन से प्रिटोरिया तक रेलवे यात्रा कर रहे थे। दक्षिण अफ्रीका का यह मामला है। और उस यात्रा में पीटर मैरिट्सबर्ग स्टेशन पर एक बुरा मोड़ आया, जब उन्हें भारतीय होने के कारण प्रथम श्रेणी के डिब्बे से बाहर निकाल दिया गया। यह डिब्बा केवल गोरे लोगों के लिए आरक्षित था और दक्षिण अफ्रीका में अंग्रेजों ने गांधी को कुली यानी कि मजदूर समझा और उन्हें डब्बे से बाहर निकाल दिया गया। यह साल था 1893 का, यानी कि 131 साल पहले की यह घटना है। अब इस घटना से आज का क्या लेना देना है, तो वही हम बताने जा रहे हैं और उसी की बात करने जा रहे हैं। आज इसका जिक्र क्यों हो रहा है? दरअसल america में प्रेसिडेंशियल election को लेकर इन दिनों खूब प्रचार प्रसार चल रहा है और जब से Joe Biden की जगह kamala harris को democratic party ने अपना उम्मीदवार बनाया है, तब से पूर्व राष्ट्रपति और रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार donald trump उन पर खूब हमले बोल रहे हैं, या यूं कहें कि america में राष्ट्रपति पद की जंग हर दिन एक नया रंग दिखा रही है, हर दिन एक नया मोड़ ले रही है। donald trump राष्ट्रपति पद का चुनाव जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। वो अपने विरोधी को मात देने के लिए कुछ भी कह दे रहे हैं, कुछ भी मायने कुछ भी। कभी वो kamala harris को पागल कह देते हैं, बावली बोल देते हैं, तो कभी उनकी पहचान पर सवाल उठा देते हैं। हालांकि इसके बाद भी वो kamala harris से कड़ी टक्कर पा रहे हैं। मामला 50-50 का हो चला है, लेकिन अब तो हद ही हो गई है। क्या कहा है donald trump ने, यह आपको बताते हैं। donald trump ने kamala harris को दरअसल कुछ ऐसा कहा है जिससे हर तरफ उनके बयान की निंदा हो रही है। लेटेस्ट सियासी हमले में trump ने kamala harris पर नस्लीय टिप्पणी की है और पूछा है कि kamala harris भारतीय हैं या अश्वेत। क्यों पूछ लिया ऐसा? उनके रंग को लेकर जाहिर तौर पर यह मामला अब तूल पकड़ेगा और america में रह रहे भारतीयों पर भी इसका असर होना लाजमी है, तय है। लेकिन अगर अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव की बात करें तो वहां भी इन दिनों चंदे की बहुत ज्यादा चर्चा है।
हालांकि वैसी नहीं जैसी भारत में पहले हो रही थी जब भारत में चुनाव हो रहे थे। भारत की तरह नहीं, बल्कि किसे कितना चंदा मिला है और चंदे के मामले में कौन आगे चल रहा है, इसे लेकर यह चर्चा है। डोनाल्ड ट्रंप कमला हैरिस से कड़ी टक्कर इस मामले में पा रहे हैं। चंदा के मामले में कमला हैरिस के सामने डोनाल्ड ट्रंप कहें कि पानी भरते नजर आ रहे हैं। जुलाई में डोनाल्ड ट्रंप की कैंपेन टीम को एक सौ सैंतीस मिलियन डॉलर का चंदा मिला, जो कमला हैरिस के पहले हफ्ते के कुल चंदे से कम है। डोनाल्ड ट्रंप के चुनावी कैंपेन टीम का यह कहना है कि अभी उनके पास तीन सौ सत्ताईस मिलियन डॉलर यानी कि लगभग सत्ताईस अरब रुपए कैश में मौजूद हैं और अब चुनाव में सिर्फ तीन महीने से कुछ ज्यादा का वक्त बचा है। हालांकि कमला हैरिस के चुनाव अभियान की तरफ से अभी तक जुलाई में जो चंदा उनकी पार्टी को मिला या उनको मिला, इसकी जानकारी सामने नहीं आई, लेकिन यह भी नहीं बताया गया कि उनके पास कुल कितना पैसा है। हालांकि टीम कमला हैरिस का कहना यह भी है कि राष्ट्र उपराष्ट्रपति के चुनाव में उनकी एंट्री के बाद से नए चंदे और कार्यकर्ताओं की संख्या में काफी इजाफा हुआ है। उधर ट्रंप के चुनाव अभियान और उससे जुड़े लोगों ने यह बताया कि उन्होंने पिछले महीने एक सौ अड़तीस दशमलव सात मिलियन डॉलर यानी कि लगभग ग्यारह अरब रुपए डोनेशन से जुटा लिए। ट्रंप को मिली यह रकम नवंबर में होने वाले चुनाव में उनकी नई प्रतिद्वंद्वी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के मुकाबले काफी कम बताई जा रही है। कमला हैरिस ने अपने व्हाइट हाउस अभियान के पहले ही हफ्ते में इससे ज्यादा की रकम जुटा ली है, ऐसा कहा जा रहा है। वैसे यह भी जानिए कि पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के चुनावी अभियान, रिपब्लिकन नेशनल कमेटी और दूसरी संस्थाओं ने पहले बताया था कि जून में खत्म हुए तीन महीनों में उन्होंने तीन सौ इकतीस मिलियन डॉलर जुटाए। इसका मतलब यह कि जुलाई में मिले चंदे की रकम पिछले तीन महीने से मिल रहे डोनेशन की रफ्तार से ज्यादा है। अब क्यों ज्यादा है? जून में कम क्यों थी और जुलाई में ज्यादा क्यों हो गई? दरअसल इसके पीछे यह वजह हो सकती है और जाहिर तौर पर यह माना जा सकता है कि बीती तेरह जुलाई को पेंसिल्वेनिया में एक रैली के दौरान ट्रंप पर जानलेवा हमला हुआ था और इसके बाद ही उनके समर्थक उनके साथ मजबूती से खड़े हो गए। हालांकि हकीकत यह भी है कि एक वक्त ऐसा था जब डेमोक्रेटिक नेता इस बात से घबराए थे कि कहीं नवंबर में राष्ट्रपति Joe Biden को हार का सामना न करना पड़े, क्योंकि तब Joe Biden उम्मीदवार थे। लेकिन कमला हैरिस के मैदान में आते ही बाजी पलट गई है। मुकाबला फिफ्टी फिफ्टी का हो गया है। democrats ने बाइडेन के खुद ही चुनावी समर से हटने के बाद कमला हैरिस को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया था। अब democrats को चंदा देने वालों ने इतना पैसा दिया कि कमला हैरिस की टीम ने इक्कीस जुलाई को पहले हफ्ते में दो सौ मिलियन डॉलर मिलने की खबर दी। यह Joe Biden के चुनावी रेस से हटने के बाद का पहला हफ्ता था जब कमला हैरिस के बारे में यह कहा जा रहा था कि वो मजबूत दावेदार साबित नहीं होंगी। लेकिन अब कमला हैरिस के बारे में जो टिप्पणी की गई है वो जान लेते हैं, उसको समझ लेते हैं कि ये टिप्पणी की क्यों गई है, trump ने ऐसा कहा क्यों है। दरअसल कमला हैरिस जो हैं, उनका जन्म 20 अक्टूबर 1964 को हुआ कैलिफोर्निया में, भारतीय और जमैकन मूल के माता-पिता के घर में हुआ। कमला हैरिस की मां भारतीय थी, भारतीय मूल की थी, श्यामा गोपालन उनका नाम है। उनके पिता डोनाल्ड जैस्पर हैरिस का नाता जमैका से था, तो इसीलिए ये trump की तरफ से ये जो बयान निकलकर सामने आया वो उसको इस तरीके से हम जोड़कर देख सकते हैं। कमला हैरिस जब 7 साल की थी तो उनके माता-पिता अलग हो गए थे। उनकी मां श्यामला गोपालन ने कमला और उनकी बहन की देखरेख की। कमला को वो मंदिर भी ले जाया करती थी। कमला ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से कानून की पढ़ाई की है और साल 2014 में वकील डगलस एम्पहॉफ से उन्होंने शादी की, जो कि यहूदी हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के 235 साल के इतिहास की अगर बात की जाए तो कमला हैरिस को इसमें जीत का प्रबल दावेदार बताया जा रहा है। लेकिन क्या महिला सशक्तिकरण की मुनादी करने वाला देश वो कर दिखाएगा जिसे भारत दशकों पहले साबित कर चुका है? इंदिरा गांधी को देख लीजिए, दो दो राष्ट्रपति हमारी महिलाएं रही हैं। दुनिया को लोकतांत्रिक मूल्यों का पाठ पढ़ाता सबसे शक्तिशाली देश क्या america, क्या इस बार वो करेगा जो भारत दशकों पहले कर चुका है? क्या देश के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर एक महिला काबिज हो पाएगी? क्या भारतीय अफ्रीकी मूल की महिला कमला हैरिस को america अपनी कमान सौंप देगा? यह सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि इतिहास रचने की दहलीज पर यह देश खड़ा है। democrats ने बाइडेन के खुद ही चुनावी समर से हटने के बाद कमला हैरिस को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया। अगर यह देश चाहेगा तो america के राजनीतिक इतिहास में इस बार वो होगा जो इससे पहले कभी नहीं हुआ। america की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस वो पहली भारतीय अफ्रीकी मूल की महिला हैं जो राष्ट्रपति की रेस में शामिल हुई हैं। कमला हैरिस 20 जनवरी 2021 को america की पहली उपराष्ट्रपति बनी थी। उनसे पहले कोई भी महिला इस पद तक नहीं पहुंच पाई। हालांकि 2016 में राष्ट्रपति पद के लिए हिलरी क्लिंटन ने donald trump को चुनौती दी थी, लेकिन यह बात अलग है कि उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। फिर वापस आते हैं trump के बयान पर। आपको क्या लगता है कि trump ने जो बयान दिया, क्या वो बयान सही है? क्या उन्हें ऐसा बयान दिया जाना चाहिए उनके द्वारा?
दूसरी तरफ हमारे जो राजनीतिज्ञ हैं उनकी तरफ से भी इस पर क्या कोई टिप्पणी निक-, निकलकर सामने आएगी। वैसे आपको बता दें कि मंडी से कंगना रनौत जो सांसद हैं बीजेपी की, उन्होंने इस यहां के हो रहे चुनाव पर जरूर टिप्पणी कर दी थी और उन्होंने कहा था कि भारत तो छोड़िए, america में चुनाव में जो टिप्पणियां हो रही हैं वो बहुत शर्मनाक हैं और बहुत गलत हैं। आपको क्या लगता है? आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए दे सकते हैं। धन्यवाद।